नमस्ते मैं हुआ पाल रहादगी आज मैं आपके साथ बात करना चाहती हूँ कि क्या हो रहा है मेरी बॉलिवूड जैसी इंट्रेस्टिंग लाइफ के अंदर मेरे दो फोन्स मुझे अभी तक नहीं मिले हैं वो दो फोन्स जो मेरे बैंक अकाउंट से कनेक्टिर हैं इनकम टैक्स नहीं मिले हैं तो रीट्रीव दोस तो फोन्स हमने एक अप्लिकेशन बनाई है जो मेरे लॉयर सब्मिट करने वाले हैं मगर मैं इतना ही कहना चाहती हूँ सबको पता है कि मैं मोदी समर्थक हूँ and सबको पता है कि मैं मोदी जी की बहुत बड़ी समर्थक हूँ in spite of that गुजरात में भाजपा सरकार है केंद्र में obviously भाजपा सरकार है मगर आमदबाद पुलीस did not behave in the way that they should have behaved वो लोगों ने मुझे notice दिये बिना मेरे घर से उठाया and जिस तरह से उठाया उसके बारे में आपने सुना होगा in amdabad mirror that newspaper that makes fun of hindu gods and goddesses जो newspaper obviously मेरे बारे में भी anab shanab लिख रहा था वो newspaper ने हमारी version public को you know सुनाई तो actually life is ironical जैसे बॉलीवूड में कोई दोस्त नहीं है दुश्मन नहीं है वैसे politics में कोई दोस्त नहीं है दुश्मन नहीं है वैसे media में भी कोई दोस्त नहीं है दुश्मन नहीं है media ने एक तरफा story चलाई कि कैसे पायल गलत है मगर amdabad mirror was the only newspaper that run the story from our side by taking sangram ji's interview तो मैं यहाँ पर इतना ही कहना चाहती हूँ कि obviously amdabad police behaved in a non-protocol manner मैं यहाँ पर कहती हूँ कि भारत के अंदर किसी को भी राइट है किसी के ओपर FIR दर्च करने का if it is falling in legal categories and sections मगर जिस प्रकार से मुझे pick-up किया गया that is not acceptable मैं सोच रही थी कि मैं राम राज्य में रह रह रही हूँ but this looks like गुंडा राज and Modi ji you need to do something about this because आप CM रह चुके हैं Gujarat के and अब आप Prime Minister है और आज की तारीक में भी सरकार भाजपा की है मैं DGP Gujarat को मिली उनके office में Sangram ji के साथ मैं CP of Ahmedabad उनको मिली उनके office के अंदर मैंने written emails भेजे हैं to both of them you know stating my side of the story देखते हैं कि उनकी तरव से क्या कारवाही की जाती है because it is very important that police behaves nishpaksh I am not asking to police to give me any special favors because I support Modi ji but I expect police to have an impartial investigation जिस प्रकार से local Ahmedabad police ने मुझे pick up किया that is not acceptable it was not in protocol मेरे साथ जो हता पाई हुई that was also not acceptable मगर बड़े बड़े शेहरों में ऐसी छोटी छोटी बाते होती रहती है मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि मैं इतनी responsible legal citizen हूँ भारत की law abiding की bail order की hard copy मिले बिना मैं first of this month को गई थी to satellite police station to do my hajri because that was one of the conditions of the bail bail के और भी बहुत सारे conditions थे मगर एक बात बहुत स्पष्ट है कि मुझे इस मुद्दे के ओपर बात्चीत नहीं करनी जिस मुद्दे के वजह से मुझे arrest किया गया है I don't think irrelevant people and stupid people deserve that much of importance मगर हां I am very very disappointed by the behavior of Ahmedabad police उपर से order आया left से order आया right से order आया मुझे नहीं पता मगर जिस प्रकार से उन्होंने मुझे pick up किया that was not ethical इतना ही कहना है कि भारत के अंदर हम सब को obviously अपनी नीजी सोच व्यक्त करने का right दिया है भारत के सविधान ने and people who are very active on social media उनके साथ ये नहीं होना चाहिए I am hoping for justice मैं चाहती हूँ के मेरे जैसे और भी जितने लोगों के साथ ऐसा गलत बरता हुआ है by police they should voice their opinions because हम चाइना में नहीं रहते हैं हम भारत में रहते हैं we have a right to our opinion और अगर हमारी opinions की वज़ा से हमें इस तरह से silence किया जाए from उपर का orders then I don't think it is a democratic way of functioning ये कहके मोदी जी आपकी में समर्थक थी और रहूंगी I don't change my loyalties but yes I am expecting Ram Rajya not Gundaraj Namaste Jai Hind